Hello friends, मैं हूं डॉक्टर सुमन गुप्ता, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। जब आपकी normal delivery होती है तो डॉक्टर आपको नीचे रास्ते पर एक इंसिजन देती हैं जिसे हम episiotomy कहते हैं, और बाद में डिलीवरी होने के पश्चात उसको स्टिच कर दिया जाता है। और डॉक्टर आपको कहती हैं कि यह जो टाँके लगाए गए हैं नीचे की तरफ, वह आपके पंद्रह दिन में अपने आप ही घुल जाएंगे और पंद्रह बीस दिन में आपको ये जुड़ जाएगी जगह। लेकिन दोस्तों, कई बार जब हम डिलीवरी कराते हैं और episiotomy लगाते हैं, स्टिच करने के बाद जब उन्हें घर भेज देते हैं तो सात आठ दिन बाद जब पेशेंट्स आती हैं तो हमें महसूस होता है कि उनके टाँके ठीक से जुड़े नहीं हैं और वह गैप करने लगे हैं और त्वचा ढंग से जुड़ी नहीं है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रही हूँ कि episiotomy के जो टाँके होते हैं वह कैसे खुल जाते हैं और कौन कौन सी बातों का ध्यान ना रखने की वजह से ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। डिलीवरी के पश्चात episiotomy की स्थान का कैसे ध्यान रखा जाए जिससे कि आपकी जो स्किन है अच्छी तरह से जुड़ जाए और वह गैप ना करे। दोस्तों, सबसे पहले तो जब आपकी डिलीवरी हो जाती है तो उसके पश्चात आपको खाने पीने का ध्यान रखना है। आपको किसी भी विटामिन की कमी नहीं होनी चाहिए, आयरन की कमी नहीं होनी चाहिए, प्रोटीन की कमी नहीं होनी चाहिए और अच्छी डाइट के द्वारा आप अपनी हीलिंग पावर को बढ़ा सकते हैं। नंबर टू, आपको खून की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर आपका हीमोग्लोबिन ग्यारह ग्राम से ऊपर है तो आपके टाँके जुड़ने की संभावना अच्छी रहेगी और जल्दी आपके घाव भर जाएंगे। तीसरी बात है dressing. आप अपने episiotomy के टाँकों की अच्छी तरह से देखभाल करें और जब भी आप लेटरिन बाथरूम जाते हैं तो पानी में बीटाडीन डालकर या सेवलॉन डालकर लेके जाएं और अच्छे से उन अपने टाँकों की जगहों को सफाई करें। और उसके बाद जो डॉक्टर आपको ट्यूब लगाने के लिए देते हैं वह लगाएं। और आप नॉर्मल गर्म पानी की सिकाई भी कर सकते हैं और गर्म पानी का टेम्परेचर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए कि आपकी त्वचा जले नहीं, इसलिए पानी गुनगुना होना चाहिए और उसमें आप सिकाई भी कर सकते हैं। अगर आपको अधिक सूजन महसूस हो रही है तो, अगर आपको ज़्यादा दर्द नहीं है, सूजन महसूस नहीं हो रही है तो आप अच्छी तरह गर्म पानी से केवल सफाई कर लीजिए और उसके बाद आप ट्यूब लगा लीजिए और साफ़ सुथरा पैड लगाइए। आप अगर कपड़ों का इस्तेमाल करेंगे तो भी टाँकों में infection की संभावना होती है, तो आपके टाँके खुल सकते हैं। चौथी चीज़ है कि जो भी आपको डॉक्टर ने इंस्ट्रक्शन दी हैं अपनी episiotomy care के बारे में, उन सभी इंस्ट्रक्शंस को, उन सभी सलाह को आपको फॉलो करना है। सबसे पहले जो दवाइयाँ उन्होंने जितने दिन के लिए लिखी हैं वह सारी दवाइयाँ आपको समय समय से खानी है। जितनी बड़ी episiotomy होती है उसकी care उतनी ही अच्छी करनी पड़ती है। तो किन किन बातों का ख्याल रखना है आपको episiotomy की care करते वक्त। सबसे पहले तो आपको उंकड़ू ज़मीन पर नहीं बैठना है। इंडियन टॉयलेट सीट के बजाय आपको वेस्टर्न टॉयलेट सीट का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपके घर में वह नहीं है तो बाज़ार में एक चेयर उपलब्ध होती है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरी बात है, आपको पालथी मारकर नहीं बैठना है, नीचे ज़मीन से सटे हुए स्टूल पर नहीं बैठना है। अगर आप बाथरूम में स्टूल का इस्तेमाल कर रही हैं नहाने के लिए या बाहर कहीं बैठने के लिए, तो वह स्टूल ऊंचे होने चाहिए, जिससे कि आपको उठते वक्त या बैठते वक्त टाँकों पर जोर ना लगे। आप टाँकों की जगह को जितना रेस्ट पर रखेंगे, उसको स्ट्रेस में नहीं डालेंगे, टाँकों की जगह उतनी ही अच्छी तरह से हील करेगी। कई बार बहुत नीची खटिया पर लिटा दिया जाता है तो उससे उठने में मरीज को बहुत परेशानी होती है और सारा प्रेशर हिप्स पर लगता है, तो कई बार टाँकों की जगह छिल जाती है। तो अतः आप ध्यान रखें कि आप तखत पर लेटें और उसकी ऊंचाई भी अच्छी होनी चाहिए ताकि आपको उठने बैठने लेटने में परेशानी ना हो। आपको कब्ज नहीं होनी चाहिए, लेटरिन पर जोर नहीं लगना चाहिए और अगर आपको कब्ज रहती है तो आप कब्ज के लिए डॉक्टर से दवाई लिखवा सकते हैं। ऐसा कोई काम मत करिए जिससे कि आपके टांकों पर जोर आए और तनाव पैदा हो और संक्रमण से अपना बचाव करें। साफ सुथरे सूखे कपड़े पहनें, अंडरगारमेंट सही क्वालिटी के इस्तेमाल करें, समय समय पर स्टरलाइज्ड पैड बदलते रहें। आपके नीचे शरीर से और पैड से बदबू नहीं आनी चाहिए और आपको पेशाब में जलन नहीं होनी चाहिए। नॉर्मली सिक्स वीक्स तक आपको वजाइना से ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आ सकता है, जो कि डिलीवरी के पश्चात आता है, तो इसलिए आपको अपना साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना है। आपको टाँकों की जगह को चौड़ा नहीं करना है, पालती नहीं मारनी है और कोई तनाव वहाँ पैदा नहीं होना चाहिए। और साथ में आप अच्छी तरह से ड्रेसिंग करेंगे और डॉक्टर की सलाह मानेंगे और दवाइयाँ खाएंगे तो आपकी जो episiotomy है पंद्रह दिन में अच्छी तरह से जुड़ जाएगी और इक्कीस दिन का समय भी लग सकता है। लेकिन अगर आपके टाँके नहीं जुड़ रहे हैं और धीरे धीरे गैप कर रहे हैं तो आपको उसमें लगातार ड्रेसिंग करानी पड़ेगी। आप चाहें तो किसी नर्सिंग स्टाफ को घर पर बुलाकर या अस्पताल जाकर अपने टाँकों की ड्रेसिंग करा सकते हैं। और फिर टाँकों को भरने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अगर episiotomy की जगह छोटी है तो वह धीरे धीरे भरती है, सिक्स वीक्स तक का समय लग सकता है। लेकिन अगर टाँके बहुत ज़्यादा खुल गए हैं और गैप हो गया है तो कुछ दिन ड्रेसिंग करने के बाद दोबारा से रीसुचरिंग की जा सकती है। और अगर आपकी परिस्थिति अभी रीसुचरिंग करने लायक नहीं है तो फिर आपको सिक्स वीक्स के बाद ही दोबारा से बुलाया जाता है और टाँकों की जगह को रीस्टिच किया जाता है। अदरवाइज़ वह जगह ऐसे ही गैप कर जाती है और खुली हुई महसूस होती है। Thank you friends.